अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, साल 2023 में कौन से रोमांटिक ड्रामास देखे जा रहे हैं आपको हमारा आज का काउंटडाउन देखकर पता चलेगा। तो वीडियो स्टार्ट से देखिएगा और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ड्रामा सीरियल तेरे बिन। तेरे बिन मोस्ट रोमांटिक सीरियल है जो जियो टीवी पर दिखाया जा रहा है। अगर ये कहा जाए कि ड्रामा सीरियल तेरे बिन की कहानी भारतीय ड्रामा से मिलती जुलती है तो गलत नहीं होगा। मीरब को अपने असली वालिदैन के बारे में इल्म नहीं है। ड्रामे में दिखाया गया कि मीरब अपने वालिदैन के साथ हंसी खुशी ज़िंदगी गुजार रही होती है। फिर एक दिन अचानक उसकी ज़िंदगी में तब्दीली होती है। उसे पता चलता है कि उसका असल बाप कोई और है। ऐसा पाकिस्तानी ड्रामाज में तो आज तक नहीं हुआ, लेकिन भारतीय ड्रामाज में आपको ये बात आराम से देखने को मिल जाती है। ड्रामे में जब मीरब और मुर्तसिम की शादी होती है तो ड्रामे का एक कैरेक्टर हया बिल्कुल इंडियन ड्रामास की एक्ट्रेस की तर्ज पर डांस करती है। एक लड़का और एक लड़की जो एक दूसरे को लाइक नहीं करते, बाद में एक दूसरे की मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाते हैं। ड्रामे में भी फ्यूचर में यही होने जा रहा है। ड्रामे में कॉन्ट्रैक्ट मैरिज दिखाई गई है, जिसे देखने के बाद सबसे पहली सोच यही आती है कि ऐसा romantic drama टीवी पर दिखाना ज़रूरी था क्या। ड्रामा सीरियल प्यारी मोना। प्यारी मोना एक नया रोमांटिक सीरियल है। एक्ट्रेस सनम जंग प्यारी मोना में नजर आई। इस ड्रामे में एक मोटी लड़की का कैरेक्टर कर रही हैं। ड्रामा सीरियल प्यारी मोना के मरकज़ी किरदारों में सनम जंग और अदील हुसैन शामिल हैं। मोना का किरदार एक ऐसी मोटी लड़की का है जिसे मुसलसल मुश्किलात और तानों का सामना सिर्फ इसलिए करना पड़ता है कि वो मुआशरे के वज़ा करदा खूबसूरती के रिवायती मयार पर पूरा नहीं उतरती। इस सीरियल में आप देखेंगे कि जो लोग मोटा होने की वजह से एम्बेरस फील करते हैं तो वज़न कम करने के लिए मजबूर भी हो जाते हैं। ड्रामे के बारे में सनम जंग कहती हैं कि ये कैरेक्टर उनके लिए काफ़ी चैलेंजिंग था, इसीलिए इम्पोर्टेंट था कि वो इस कैरेक्टर को बहुत अच्छे से निभाएं। आप इस ड्रामे में ये भी देखेंगे कि बाज़ औक़ात औरत का वज़न उसके लिए बहुत बड़ा ताना बन जाता है। ड्रामा सीरियल कच्चा धागा। कच्चा धागा एक नई सीरियल है। कच्चा धागा की कहानी चार नौजवानों अर्शमा, माया, हमदान और हरीब के गिर्द घूमती है। ये दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं और शादी करने वाले हैं, लेकिन हालात ऐसा खौफनाक मोड़ लेते हैं कि चारों की राहें मिलते हुए एक दूसरे से जुदा हो जाती हैं और उनका बंधन बिल्कुल एक कच्चा धागा साबित होता है जिसमें ज़रा सी खींच एक दूसरे को दूर ले जाती है।
ड्रामा सीरियल मेरे बन जाओ। मेरे बन जाओ एक रोमांटिक सीरियल है। ये HUM TV पर नशर हो रहा है। ड्रामे की कास्ट में जाहिद अहमद, अज़फ़र रहमान, किंजा हाशमी, आयशा गुल और फजीला काजी शामिल हैं। मेरे बन जाओ ड्रामा सैयद अहमद कामरान ने डायरेक्ट किया है। इस ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे शुरू से ही अजीमा को, जो अपने मंगेतर फरीदैन की तस्वीर बना रही है और शादी तक के दिन गिन रही है। अजीमा अपने मंगेतर की मोहब्बत में पागल है, उसे खुश करने के लिए कुछ भी करने को तैयार है। अजीमा की माँ उसे किचन में आकर रोटियाँ बनाने को कहती है और वो अपनी शादी से पहले खाना पकाना सीखना चाहती है। अजीमा की भाभी कहीं से बाहर आती है, अपने मोबाइल पर एक वीडियो क्लिप दिखाती है जिससे उसकी माँ को गुस्सा आता है। अजीमा की माँ उसे वीडियो क्लिप डिलीट करने को कहती हैं। ये वाज़ेह नहीं था कि वो वीडियो क्या थी, लेकिन एक नाजिर के तौर पर हमें ये दिखाया जाता है कि वीडियो एक औरत के बारे में थी। अगली एपिसोड्स में आप इस सस्पेंस को भी ब्रेक होता देखेंगे। ड्रामा सीरियल गिरफ्त। गिरफ्त एक रोमांटिक सीरियल है। ये एक ऐसी लड़की की कहानी है जो कि लग्जरी लाइफ गुजारना चाहती है। अपने लाइफस्टाइल को तब्दील करने के लिए वो ये भी भूल जाती है कि वो ज़बरदस्ती अपने ख्वाबों को पूरा करने के लिए गलत रास्ता अपना रही है। दूसरी तरफ मुराद और इंशा एक बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, पर उनकी औलाद नहीं होती। रूही इन दोनों की मजबूरी का फ़ायदा उठाते हुए मुराद के बहुत करीब चली जाती है, जिससे दोनों मियाँ बीवी के दरमियान एक दरार आ जाती है। ड्रामा सीरियल कुछ अनकही। कुछ अनकही एक नया ड्रामा है। इस ड्रामे के लीड रोल्स में बिलाल अब्बास खान, सजल अली, शहरियार मुनव्वर, मीरा सेठी, वनीज़ा अहमद, बाबर अली, कुदसिया अली और दीगर शामिल हैं। सजल अली ने ड्रामे का टाइटल शेयर करते हुए कैप्शन में लिखा कि यह सॉन्ग आजकल मेरा फेवरेट है। इस ड्रामा सीरियल में आपको फैमिली के दरमियान मोहब्बत भी दिखाई जाएगी, जबकि टीज़र में बाबर अली, वनीज़ा अहमद, सजल अली और दीगर कैरेक्टर्स को बहुत सारे यूनिक रोल्स में देखा जा सकता है। इसका ओएसटी सबसे ज़्यादा पसंद किया गया, लेकिन इस ड्रामे की एपिसोड अगले ही हफ्ते रिलीज़ होने जा रही है। ड्रामा सीरियल तेरे बिना मैं नहीं। तेरे बिना मैं नहीं एक न्यू ड्रामा है। ARY Digital के ड्रामा सीरियल तेरे बिना मैं नहीं ने मदाहों की तवज्जो अपनी जानिब मबजूल करवा ली। यूट्यूब पर दूसरी किस्त को 10 लाख से ज़्यादा लोग देख चुके हैं। इस ड्रामा सीरियल में जावेद शेख के साहिबजादे शहजाद शेख, मुर्तज़ा यानी कि सोनिया हुसैन, नूर यानी आयज़ा अवान तहनीत मरकज़ी किरदार निभा रहे हैं। ड्रामे की कहानी माहा मलिक ने लिखी है।
इसकी हिदायतकारी के फ़राइज़ अली मसूद सईद ने अंजाम दिए हैं। ड्रामा सीरियल की कहानी मुर्तज़ा नूर और तहनीत के गिर्द घूमती है, जिसमें दिखाया गया कि किस तरह नूर किसी काबिल बनने की वजह से मोहब्बत को ठुकरा देती है, जिसके बाद मुर्तज़ा की ज़िंदगी में तहनीत की आमद होती है। मुर्तज़ा की कज़िन नूर की जानिब से शादी के लिए कुछ वक्त मांगा जाता है, लेकिन वालिदा बुशरा अंसारी रिश्ता तोड़कर आ जाती हैं और बड़े बेटे की टीचर नूर की दोस्त तहनीत के लिए मुर्तज़ा का रिश्ता मांग लेती हैं। नूर कज़िन मुर्तज़ा से मोहब्बत तो करती है, लेकिन कहती है कि फ़िलहाल वो शादी नहीं कर सकती क्योंकि उसे अभी किसी के काबिल बनना है। ड्रामा सीरियल में आप देखेंगे कि मुर्तज़ा एक अच्छा लड़का है, सब लोग यही कहते हैं, और यूं लड़की पर एक प्रेशर बन जाता है कि वो उसे as a life partner accept करे। ड्रामा सीरियल मुकद्दर का सितारा। मुकद्दर का सितारा फरवरी 2023 का सीरियल है। इस ड्रामा सीरियल में फ़ातिमा फंदी, बाबर अली, नादिया हुसैन और लाइबा खान शामिल हैं। ड्रामे की कहानी एक पोश घर के गिर्द घूमती है, जहां पर मौजूद है हादिया और फैज़ान। बिगड़े बेटे को सुधारने के लिए घर वाले करीबी दोस्त के घर उनकी बेटी हादिया का रिश्ता लेकर जाते हैं, लेकिन वो इस शादी पर राज़ी नहीं और अपनी दोस्त रमशा से मोहब्बत करते हैं। दूसरी तरफ हादिया भी उन्हें पसंद नहीं करती। मनफी कैरेक्टर निभाने वाली अदाकारा तानिया हुसैन ने अपने कैरेक्टर से मुतालिक ये भी कहा कि रमशा एक ऐसा कैरेक्टर है जो किसी दूसरे किरदार से मुख्तलिफ है। ड्रामा सीरियल हुक। हुक एक रोमांटिक सीरियल है। इस ड्रामा सीरियल की हिदायतकारी मोहसिन मिर्ज़ा ने की है। इसकी कहानी शगुफ्ता भट्टी और शाहिद डोगर ने लिखी है। किंजा हाशमी कहती हैं कि ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है, हर तरफ खुशियाँ और मुस्कुराहटें किसी अपने की मोहब्बत का एहसास दिलाती हैं। ड्रामा सीरियल बहुत इंटरेस्टिंग हो जाता है जब फैसल कुरैशी की एंट्री होती है। वो गाड़ी से उतरते ही किंजा हाशमी के पास पहुंचते हैं और उन्हें धमकाते हैं। ड्रामे की कहानी ये है कि फैसल के भाई की डेथ किंजा की वजह से हुई होती है, जबकि भाई के मरने के बाद वो किंजा से बदला लेने के लिए उससे शादी कर लेते हैं। ड्रामे में किंजा हाशमी की बहुत खूबसूरत अदाकारी आपको देखने को मिलेगी और आप यकीनन उनकी खूबसूरती के घायल हो जाएंगे। ड्रामा सीरियल मेरी शहज़ादी। मेरी शहज़ादी एक रोमांटिक ब्लॉकबस्टर सीरियल है। इस ड्रामे की कहानी राइटर ज़ंजबील आसिम शाह ने लिखी है, जो इससे पहले ड्रामा प्यार के सदक़े भी लिख चुकी हैं। ये एक ऐसी लड़की की कहानी है जिसको शौहर शादी की पहली रात ये कह देता है, मेरा सब कुछ तुम्हारा है, मेरा घर, मेरी गाड़ी और हर किस्म की आसाइश, लेकिन कभी मुझसे मोहब्बत की तवक्को मत रखना।
ये ड्रामा बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो जाएगा उस वक्त जब आप देखेंगे कि तानिया आने वाली ज़िंदगी में कितना हर्ट होती है। वो अपनी ज़िंदगी में कभी भी मोहब्बत करने वाले शौहर के सिवा कुछ नहीं कहती थी। उसका एक ही ख्वाब था कि उसका शौहर उससे बेपनाह मोहब्बत करे, इतनी मोहब्बत जो उन दोनों को बाकी दुनिया से बेखबर कर दे। ये ड्रामा यहाँ तक भी इंटरेस्टिंग है, लेकिन आगे जाकर ड्रामे में मेजर ट्विस्ट एंड टर्न आते हैं जो आपको भी हैरान कर देंगे। ड्रामा जैसे जैसे आगे बढ़ता है आपको दानिया का कैरेक्टर बहुत मजलूम नज़र आएगा। अगरचे स्टार्ट में दानिया बहुत ही स्ट्रॉन्ग दिखाई गई है, लेकिन बाद में दानिया का कैरेक्टर भी काफ़ी मिजरेबल हो जाएगा। ड्रामे में आप देखेंगे सियासी मुफाद की खातिर की गई शादियाँ किस कदर खोखली होती हैं। कहते हैं कि ये ड्रामा सीरियल शहज़ादी डायना की बायोग्राफी पर बनाया गया है। इस बारे में आपका क्या ख्याल है, हमें comment सेक्शन में अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। ड्रामे की हीरोइन बहुत खूबसूरत है और आप इन्हें देखकर यही सोचेंगे कि ऐसी लड़की अगर रियल लाइफ में हमें मिल जाए तो हम उसके सारे नखरे उठाएंगे। ड्रामा इंटरेस्टिंग है, अगर अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।